Hello friends, welcome to Gargi classes. जैसा कि अपनी World Geography की सीरीज चल रही है, उस सीरीज़ में ही अब उसी सीक्वेंस में अपन Volcanoes का सेकंड पार्ट आज डिस्कस करेंगे। पार्ट नंबर टू आज का अपना टॉपिक रहेगा Volcanoes में, जिसमें अपन एक और क्लासिफिकेशन का तरीका देखेंगे, साथ में डिस्ट्रीब्यूशन को भी कवर करेंगे और इम्पैक्ट्स को भी देखेंगे कि Positive और नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या होते हैं वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ के या Volcanoes के। ठीक है, एज पर मैं जो भी चीज़ें बताता हूँ तो वो चीज़ें मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। ये अपन सिलेबस कवर कर रहे हैं R A S R P S C के अकॉर्डिंग। दूसरा, ये सारी एग्जाम्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। और तीसरा ये कि अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। अभी तक अपन ने क्लासिफिकेशन की अगर बात करें तो वो क्लासिफिकेशन देखा था कि क्या तो नेचर है eruption की, N A T U R E nature, ठीक है, और किस तरीके से कि सेंट्रल है eruption का तरीका या फिर फ्रैक्चर्स के थ्रू एक कोई भी पर्टिकुलर एक अलोंग अलोंग फ्रैक्चर, किसी लंबे फ्रैक्चर्स के थ्रू अगर eruption हो रहा है, that means कि अपन ने बात की थी सेंट्रल eruption जो कि एक्सप्लोजिव होता है, एक साइलेंट जो eruption होता है लावा का वो होता है किससे, along a long fracture, that means fissure eruption. ये अपन ने देखा। आज अपन देखेंगे जो क्लासिफिकेशन है वो periodicity कि कितने टाइम के लिए eruption हो रहा है। तो देखो बेसिकली तीन टाइप से ये अपन क्लासीफाई कर सकते हैं, एक तो Active, एक होता है Dormant, एक होता है Extinct. Active का मतलब जैसे नाम से पता पड़ रहा है कि कंटिन्यूसली eruption होता रहता है। इसमें कंटिन्यू विसुवियस का जो एग्जाम्पल देखा था वही तरीका है, इसमें लगातार कंटिन्यूअस एक रिदमिक वे के अंदर इसमें लावा इरप्ट होता रहता है। Dormant का मतलब ये हो गया कि आपने एक बार एक बार तो eruption हो गया, बट फिर उसके बाद में कुछ सालों तक कोई eruption नहीं है, फिर उसके बाद में रीस्टार्ट हो जाता है। That means कि इसके अंदर ज़्यादा हैजार्ड हो जाती है, क्योंकि अगर एक बार eruption होकर रुक गया तो ह्यूमन बीइंग क्या सोच लेता है कि चलो ठीक है अब कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला होने वाली, पर सौ डेढ़ सौ पाँच सौ साल बाद में फिर से री eruption इसमें शुरू हो जाता है, तो उसकी वजह से जो वही नियर बाई सेटलमेंट होता है उसको ज़्यादा लॉस हो जाता है। और ऐसे ही फिर थर्ड वन है Extinct. Extinct का मतलब एक बार जिस पे eruption हुआ है और जो अभी eruption अभी तक उसमें कोई कंसिडरेशन या कोई भी नोटिस नहीं किया गया है कि eruption, that means कि मान लो आज के 500 साल पहले कहीं पे लावा इरप्ट हुआ पर्टिकुलर एक लोकेशन पे और, और उसके बाद में अभी तक कोई eruption नहीं है और फ्यूचर में भी कोई स्कोप अभी दिख नहीं रहा, तो इस तरीके के जो Volcanoes होते हैं उनको बोलते हैं Extinct Volcanoes. ठीक है, बट बेसिकली आपको पता है कि अर्थ के Interior में क्या क्या एक्टिविटीज़ होती रहती है, उसका कुछ आइडिया नहीं है किस जगह पे कौन सा जो अभी जिसको अपन ने Extinct कंसिडर कर रखा वो हो सकता है फ्यूचर टाइम पे फिर से री इरप्ट होना शुरू हो जाए, तो उसको अपन किस किस कैटेगरी में डाल देंगे, Dormant कैटेगरी के अंदर। ओके, तो चलिए एक एक को अपन डिटेल में स्टडी करने की कोशिश करते हैं। देखो Active वोल्केनो की बात करें तो Active वोल्केनो वो होते हैं जिनमें कंसिस्टेंटली लावा इजेक्ट होता रहता है, जिसमें एस एस नहीं है, एशेज है, जिसमें राख, गैसेज और फ्रेगमेंटल मटेरियल लगातार निकलता रहता है। जिसका एग्जाम्पल अपन देखें तो क्या हो जाएगा, स्ट्रोम्बोली एंड एटना। मैंने वेसुवियस बोल दिया था, वो गलत निकल गया, सॉरी मेरे मुझसे, पर हाँ वो भी कहीं ना कहीं Active रहता ही है। पर एटना स्ट्रोम्बोली, जो कि स्ट्रोम्बोली जो है वो इसको light house of Mediterranean sea, जिसके बारे में अपने प्रीवियस लेक्चर में ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ये सिग्निफिकेंट एग्जाम्पल है इस Active टाइप कैटेगरी के। सबसे बेस्ट तरीका ये है। दूसरा देखें तो जो मोस्ट Active वोल्केनो जो वो मिलते कहाँ पर हैं, वो मिलते हैं ओशनिक रिजेस पे। ओशनिक रिज कहाँ होती है, देखो आपने वर्ल्ड मैप देखा होगा, तो वर्ल्ड मैप को अगर मैं बनाऊं यहाँ पे आप देखोगे इधर है नॉर्थ अमेरिका, इस तरीके से नॉर्थ अमेरिका है, इस तरीके से यहाँ पर है क्या, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका के ही साउथ में साउथ अमेरिका। इधर आप देखोगे तो इधर की तरफ क्या है, यूरोप वाला पोर्शन आ जाता है, और इधर आप देखोगे तो यहाँ पर आ जाता है अफ्रीका वाला पोर्शन। इस तरीके से ये सारा सेगमेंट होता है, ठीक है। अब हो क्या रहा है कि ये जो अटलांटिक ओशन है, मैप मैंने बहुत क्लियरली बनाया है, आपको समझ में आ गया होगा। इसमें क्या होता है, ये अमेरिकन जो दोनों प्लेट्स हैं, साउथ अमेरिकन और नॉर्थ अमेरिकन, ये तो जा रही हैं वेस्ट डायरेक्शन में, फ्लाइंग टुवर्ड्स वेस्टर्न डायरेक्शन। और ये जो यूरोपियन और अफ्रीकन अगर प्लेट की बात करें तो ये क्या दोनों लैंडमास किस तरफ मूव कर रहे हैं, ये दोनों मूव कर रहे हैं ईस्ट की तरफ। तो आप देखोगे कि यहाँ पर इस वाले रीजन के अंदर क्या होगा, दोनों तरफ यूँ दूर जाएगी और फिर नीचे से फिर लावा निकल करके ऊपर सेटलमेंट होगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहता है। तो ये मोस्ट Active वोल्केनो वाली रीजन कहाँ पे मिलती है, मिड ओशियनिक रिज, जो कि कौन सी एक तरीके से यहाँ पे प्लेट्स दोनों एक दूसरे से दूर जा रही है, और दूर जाने की प्रक्रिया को या प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डाइवर्जेंस। और इस तरीके से ये जो प्लेट्स है इस जगह पे दूर जा रही है, इनको बोलते हैं डाइवर्जेंट प्लेट्स। क्या बोलते हैं इनको, डाइवर्जेंट प्लेट्स। और डाइवर्जेंट प्लेट है, एक दूसरे से दूर जा रही है तो नया लावा अंदर से बाहर आके सेटल हो रहा है, तो कुछ नया बन रहा है, इसलिए इस डाइवर्जेंट प्लेट मार्जिन को क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन भी बोल देते हैं। ये देखो यहाँ पे कि ये डाइवर्जेंट प्लेट मार्जिन है और कंस्ट्रक्टिव भी है, और साथ में यहाँ पर सबसे ज़्यादा मोस्ट Active मिलते हैं, पर साथ में और कहाँ पर मिलते हैं, convergent plate margin. Convergent plate margin जहाँ पर आपका जो अर्थ का क्रस्ट है, मतलब ऊपरी अर्थ का जो सरफेस है वो क्या हो रहा है, कंज्यूम मतलब ख़त्म हो रहा है, उस वाले रीजन के अंदर भी क्या होता है, Volcanoes मिलते हैं। जैसे कि आप देखोगे वही मैप मैं बनाऊंगा पर थोड़ा सा डायरेक्शन चेंज करने वाला हूँ। आप इधर देखोगे इस तरफ तो एशिया, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वाला रीजन आ गया, ये पैसिफिक ओशन टोटल, इधर नॉर्थ अमेरिका, बस डायरेक्शन चेंज कर रहा हूँ, और इधर ये साउथ अमेरिका। आप देख रहे हो यहाँ पे क्या हो रहा है, एशिया भी ईस्टवर्ड आ रहा है, ऑस्ट्रेलिया भी ईस्टवर्ड आ रहा है लगभग लगभग, ठीक है। यूरेशियन प्लेट जिसको बोलते हैं अपन, यूरेशियन प्लेट, वो आ रही है ईस्टवर्ड। अब जैसा कि मैंने बताया था अमेरिकन प्लेट दोनों की दोनों कहाँ आ रही है, वेस्टवर्ड। तो यहाँ पर इस वाले रीजन में ये है पैसिफिक प्लेट, तो ये जो है यहाँ पर भी कॉलिजन हो रहा है, भिड़ रही हैं, यहाँ पर भी कॉलिजन हो रहा है, यहाँ पर भी कॉलिजन हो रहा है और यहाँ पर भी कॉलिजन हो रहा है। तो कॉलिजन की वजह से क्या होगा, जो भारी प्लेट होगी, देखो जो भारी प्लेट होती है वो क्या करेगी, देखिए नीचे की तरफ चली जाएगी और हल्की वाली प्लेट ऊपर होगी। अब ये नीचे की तरफ जो भारी वाली प्लेट जा रही है तो नीचे क्या है, हाई टेम्परेचर कंडीशन, और हाई टेम्परेचर कंडीशन होगी तो ये जो मटेरियल है, ये जो रॉक है, ये जो चट्टाने हैं, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगी, लिक्विड फॉर्म में, मैग्मा में। अब वो मैग्मा में कन्वर्ट होने के बाद में फिर क्या होगा, एक प्रेशर भी क्या है इंटरनल अर्थ, अर्थ के Interior पे बहुत ज़्यादा है, तो ये प्रेशर हाई होने की वजह से ये क्या करेगा, एक तरीके से जंप अप होगा और बाहर निकलेगा, और बाहर निकल करके क्या बना लेते हैं, Volcanoes, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन अपने को कहाँ मिलती है, ऐसी कंडीशन अपने को मिलती है पैसिफिक ओशन के चारों तरफ, जिसमें वेस्टर्न मार्जिन के ऊपर तो क्या हो रहा है, वेस्टर्न मार्जिन की तरफ तो क्या हो रहा है, एशिया और ऑस्ट्रेलिया वाला हो रहा है, और इस तरह ईस्टर्न मार्जिन की तरफ आप देखो तो North America, sorry North America and South America. तो इस वजह से इसमें क्या हो रहा है, कन्वर्जेंस हो रहा है लगातार, और इस वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है, एक प्लेट दूसरी के नीचे जा कर के ख़त्म हो रही है, इसलिए इसको डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव। तो कहने का मतलब कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव दोनों तरीके की प्लेट मार्जिन पे वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ अपने को देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट टाइप है Dormant. Dormant का मैंने ऑलरेडी बताया कि वो Volcanoes जो एक बार eruption हुआ जिनके अंदर और फिर उसके बाद में क्वाइट हैं, बिल्कुल शांत है, उनके अंदर कोई एक्टिविटी दिखाई नहीं दे रही, बट कुछ दिनों बाद में आप देखते हो, कुछ टाइम बाद में आप देखते हो कि फ्यूचर में दोबारा से eruption होता है। तो इस तरीके का जो सडन eruption होता है वो वायलेंट होता है और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा डैमेज भी होता है ह्यूमन हेल्थ एंड वेल्थ को। और इसका बेस्ट एग्जांपल है विसुवियस। विसुवियस मैंने एक्टिव में शायद कंसिडर कर दिया था, उसके लिए सॉरी। उसके अपन ने क्या देखा था, एटना और स्ट्रोम्बोली था, वो तो थे एक्टिव में, और विसुवियस, विसुवियस भी मेडिटेरेनियन सी में ही लोकेटेड है। तो ये क्या हो जाता है, Dormant. क्या है ये, Dormant. Extinct Volcanoes की अगर अपन बात करें, Extinct वॉल्केनो वो जिनके अंदर एक बार eruption होने के बाद में there is no indication for future eruption, future eruption का कोई इंडिकेशन नहीं है। और इसके मान लो ये वॉल्केनो है, यहाँ से eruption हो गया, अब यहाँ पर इरप्शन होने के बाद में एक बार हो गया और उसके बाद में अब कोई चांस नहीं है या फिर स्कोप नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, वाटर फिलिंग हो जाएगी। वाटर फिलिंग के बाद में यहाँ पर ये जो क्रेटर है, क्रेटर में पानी भरने की वजह से क्या बन जाती है, क्रेटर लेक बन जाती है। क्या बन जाती है, क्रेटर लेक। जैसे लूनार लेक ऑफ महाराष्ट्र अभी न्यूज़ में थी, मैं आपको बता देता हूँ वजह। वजह ये कि इसका कलर पिंक हो गया था, तो साइंटिस्ट ने बताया कि एल्गल एल पिंक कलर की एल्गीज यहाँ पे डेवलप हो गई इस वजह से। तो लोनार जो है एक क्रेटर लेक है जो महाराष्ट्र में लोकेटेड है। ओके, अब देखो आप वर्ल्ड डिस्ट्रीब्यूशन, वर्ल्ड डिस्ट्रीब्यूशन का मैंने मैप में ऑलरेडी बता दिया है, वहीं से ये उठ के आ रहा है। देखो एक तो इस वाले रीजन में ये देखो, मैं जो लाइन बना रहा हूँ मिड अटलांटिक रिज बोलते हैं इसको, जिसमें जो अमे-, ये यूरेशियन पार्ट है, अफ्रीकन पार्ट है, ये तो जा रहा है ईस्ट में, और नॉर्थ अमेरिकन और साउथ अमेरिकन ये किधर जा रहे हैं, वेस्ट में। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, नया क्रस्ट बन रहा है। अर्थ का क्रस्ट क्या होता है, क्रस्ट देखो ऊपरी परत, फिर निचली परत जो होती है अर्थ में अगर खुदाई करोगे तो निचली परत, बीच वाली परत आती है मेंटल, और सबसे अंदर बिल्कुल सेंटर पे है कोर। तो क्रस्ट, मेंटल एंड कोर। तो क्रस्ट अगर बन रहा है तो वो तो हो जाएगी कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन, जिनको डाइवर्जेंट प्लेट मार्जिन बोलते हैं, जो कि ओशियनिक रिजेज होती है, जो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। दूसरा, जहाँ पर कंज्यूम हो रहा है क्रस्ट उसको क्या बोल देते हैं, डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन। देखो यहाँ पे कितने Volcanoes आप नाम देख सकते हो, फ्यूजियामा ये जापान के अंदर है, सकुर, अ, सकुराजिंद, फोर्मोसा, मायोन फिलीपींस, ये वाले रीजन, न्यू गिनिया, सोलोमन, ठीक है। ऐसे ही आप देखो हर्ड, बोवेट, रीयूनियन इज इम्पोर्टेंट, ये अपन देखेंगे। और नेक्स्ट टाइप के अंदर मतलब और एक, अ, मतलब एक तरीका और है, आगे देखेंगे अपन उसके अंदर यूनियन आइलैंड को अपन क्लासीफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इधर देखो आप रॉकीज़ वाली सीरीज़, एंडीज़ वाली सीरीज़, ये एंडीज़ है, ये रॉकीज़ है। यहाँ पर देखो आप इस वाले रीजन में देखो, यहाँ पर माउंट किलिमंजारो, ठीक है, किलिमंजारो वाले रीजन जो तंजान-, तंजानिया में है, ठीक है। तो अफ्रीका की सबसे हाईएस्ट पीक जो है ये भी क्या है, वॉल्केनिक पीक ही है। ऐसे ये देख लो बैरन आइलैंड अंडमान निकोबार में इंडिया के अंदर, ठीक है। इसी तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे। और ये वाला रीजन आप आल्प्स वाला देखो हाईलाइटेड, तो इसमें आप देख पा रहे हो। तो अगर वर्ल्ड डिस्ट्रीब्यूशन में देखें तो एक तो देखो पैसिफिक ओशन के चारों तरफ है पहला तो, दूसरा इंटरकॉन्टिनेंट मतलब महाद्वीप के बीचों बीच के अंदर मिल रहा है। तीसरा अगर डिस्ट्रीब्यूशन अगर अपन देखें तो अपने को देख पा रहे हैं प्लेट्स के बीच में, देखो रीयूनियन आइलैंड यहाँ पे जो, अ, इंडियन ओशन प्लेट है उसी के अंडर में आपको दिखाई दे रही है। एक ये डाइवर्जेंट प्लेट्स हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से चार लोकेशन अपन देख सकते हैं, पैसिफिक ओशन के चारों तरफ, फिर मिड अटलांटिक ओशन या mid ocean, mid oceanic ridges, इंटर कॉन्टिनेंटल और ये फिर इंटर प्लेट। इस तरीके से चार जगहों पे अपन डिस्ट्रीब्यूशन देख पा रहे हैं। नाम आप स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हो। तीन बेसिकली यहाँ पे क्लासीफाई किए हैं, सरकम पैसिफिक देख लिया अपन ने, मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट देख लिया, मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट ये रहा, और बेसाल्टिक प्लेट्यू, ये देखो बेसाल्ट से बने हुए डेक्कन प्लेट्यू हो गया, ये यहाँ पर अफ्रीकन प्लेट्यू हो गया, तंजानिया का प्लेट्यू जिसको बोलते हैं, इथोपियन तंजानियन प्लेट्यू। इस तरफ आप देखोगे तो साउथ अफ्री साउथ अमेरिकन प्लेट्यू हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे दिखाई नहीं रहेगा, ये यहाँ पे साइबेरियन शील्ड भी बनी हुई है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी आप देख सकते हो। बेसाल्टिक प्लेट्यू बेसिकली होते क्या हैं ये मैं बता दूँ आपको। देखो जो फ्रैक्चर फिशर eruption में मैंने बताया ना, उसमें क्या होता है, बिल्कुल कम चिपचिपा लावा निकलता है, लेस विस्कस लावा निकलता है, तो वो ज़्यादा दूरी तक फैल पाता है, तो उसकी वजह से वो क्या प्लेट्यू फॉर्म ले लेती है, कुछ ना कुछ हाइट तो मिलेगी। देखो ये कोई लैंडमास है, इसमें अगर नीचे से कुछ इरप्ट होके आ रहा है तो इसकी हाइट तो डेफिनेटली बढ़ेगी, क्योंकि नीचे से आकर के यहीं पे तो सेटल डाउन हो रहा है सब कुछ, तो इसकी जो हाइट बढ़ जाएगी। तो आसपास के रीजन से अगर हाइट ज़्यादा है और एक साइड कोई सी भी स्टीप है, प्लेट्यूज के बारे में मैंने डेफिनेशन ऑलरेडी प्लेट्यू वाले लेक्चर में बताई हुई है, प्रीवियस लेक्चर में आप जाके देख सकते हो। तो एक साइड अगर स्टीप है और दूसरा इधर से प्लेट्यूज में से आपका ये लावा निकल रहा है और यहाँ पे सेटल डाउन हो रहा है, तो उस केस में क्या हो जाता है, यहाँ पे हाइट बढ़ जाती है, ठीक है। तो वो प्लेट्यू शेप ले लेते हैं कोई भी अगर जहाँ पर भी फिशर eruption होता है। अब डिस्ट्रीब्यूशन को थोड़ा डिटेल में स्टडी करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले सरकम पैसिफिक बेल्ट, जैसे कि नाम से पता पड़ा रहा है, पैसिफिक के चारों तरफ। ये जो है ये वॉल्केनिक जोन ऐसी है जहाँ पे कन्वर्जेंट प्लेट मार्जिन है। कन्वर्जेंट का मतलब प्लेटें कोलाइड कर रही है, एक्सप्लेन कर चुका हूँ मैं ये चीज़। और इसमें देखोगे तो ईस्टर्न मार्जिन की तरफ देखोगे और वेस्टर्न मार्जिन की तरफ देखोगे तो वहाँ पे चारों तरफ आपको क्या मिलते हैं, Volcanoes. देखेंगे अपन, देखा अपन ने कि कॉलिजन जो है पैसिफिक प्लेट का अमेरिकन और यूरेशियन प्लेट से हो रहा है। अमेरिकन प्लेट्स तो किस तरफ है, ये पैसिफिक था तो इस तरफ ईस्ट में, और यूरेशियन प्लेट किस तरफ थी, वेस्ट के अंदर, और उनकी वजह से कॉलिजन हो रहा था, तो कन्वर्जेंट प्लेट मार्जिन क्रिएट हो रहा था और उसकी वजह से वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ यहाँ पे रेगुलर बनी रहती है। और साथ में आप देखते हो यहाँ पे कि आर्कीपेलेगोज मतलब आइलैंड्स का बहुत बड़ा एक तरीके से वो ग्रुप मिलता है, ओशनिक आइलैंड्स मिलते हैं अपने को। ओशनिक आइलैंड्स बेसिकली होते क्या है, big mountains which are submerged under ocean water, मतलब बड़े माउंटेन जो कि समंदर में डूबे हुए हैं, इसलिए वो क्या दिखते हैं अपने को, प्लेट्यूज दिखते हैं। आज माउंट एवरेस्ट है फॉर एग्जांपल, अगर ये पानी में डुबो दो तो ये क्या बन जाएगी, प्लेट्यूज ही, आइलैंड्स ही बन जाएंगे इस तरीके से। तो आर्कीपेलेगोज ये किस, ये क्या है, Volcanoes से ही तो है, Volcanoes से ही तो माउंटेन बनेंगे। जैसे वॉल्केनो निकला बाहर तो माउंटेन बिल्डिंग हो गई। अब इसके चारों तरफ अगर पानी इकट्ठा हो गया तो ये आइलैंड बन जाएंगे। और अगर ये सीरीज़ में बन रहे हैं, जैसे जापान वाला एरिया देख लो, फिलीपींस वाला एरिया देख लो, साउथ ईस्ट एशिया वाले जितने भी रीजन्स हैं, या फिर इधर हवाई आइलैंड की बात कर लो, हर जगह पे क्या होता है कि आपको एक सीक्वेंस मिलती है, तो वो वॉल्केनिक एक्टिविटी कंटिन्यू चलती रहती है। और ये जो पैसिफिक ओशन के चारों तरफ वाला जो बेल्ट है इसको बोलते हैं फायर ग्रिडल ऑफ पैसिफिक, ठीक है, फायर ग्रिडल या फिर the ring fire of Pacific, क्योंकि ये रिंग के अंदर है और लगातार चारों तरफ आप, आपने देखा कि पैसिफिक के चारों तरफ वॉल्केनिक eruption कंटिन्यू होता है और एक्टिव Volcanoes भी हैं बहुत सारे, जिसमें हवाई आइलैंड की बात भी अपन ने की थी, जहाँ से रेगुलर eruption होता रहता है। इसके एग्जाम्पल अपन देखें, अगर अपन देखें कि ये पैसिफिक ओशन वाला पूरा सिस्टम कहाँ से शुरू होता है, तो इरेबस माउंटेन है, ये अटलांटिक, अंटार्कटिका में है, वहाँ से एंडीज होते हुए रॉकीज़, रॉकीज से सखाइलिन, सखाइलिन से कामचटका, कामचटका से जापान, जापान से फिलीपींस। ये देखो अब वापस वही चीज़ रिपीट हो रही है। अंडमान निको, निकोबार से यहाँ, सॉरी अंटार्कटिका से शुरू हो रहा है, एंडीज़, एंडीज से ये रॉकीज़, रॉकीज़ से अलास्का, अलास्का से इधर आओगे तो आपका सखाइलिन, सखाइलिन से कामचटका, कामचटका से जापान, जापान से फिलीपींस होती हुई ऑस्ट्रेलिया के नियर बाई होती हुई वापस अंटार्कटिका में ज्वाइन कर लेती है। तो इस तरीके से पूरा पैसिफिक का ये सर्कल बन रहा है, ठीक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट जो डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से देखें तो वो आता है mid continental belt. Mid continental belt में कौन सा आ गया, जिसमें कॉन्टिनेंट्स के प्लेट मार्जिन्स, जैसे ऊपर क्या है, ये मान लो यूरेशियन प्लेट है और ये इंडियन प्लेट है। अब इंडियन प्लेट जो है वो ऐसे कोलाइड कर रही है, ऐसे टकरा रही है, तो इसकी वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है, वॉल्केनिक एक्टिविटी हो रही है। पर जैसे कि यहाँ पर जो ये क्रस्ट है इस वाले रीजन का, तिब्बत वाले प्लेट्यू का, ये थोड़ा थिक था, मोटा था, इस वजह से यहाँ पर वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ इतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं हो पाई, eruption नहीं हो पाया। पर यह है कि इनके अंदर फोल्ड आ गया। जैसे मैं एक बात बताता हूँ, ये एक पतली किताब है, एक मोटी किताब है। आप मोटी किताब में नीचे से अगर कुछ मान लो एक स्क्रू ड्राइवर लेते हो और वो अगर अचानक से स्ट्राइक करते हो तो ये तो क्या करेगी, फोल्ड हो जाएगी, पर इसमें से हो सकता है आपके आर पार निकल जाए स्क्रू ड्राइवर। तो यहाँ पे तो वोल्केनिक eruption हो जाएगा क्योंकि ये पतला है क्रस्ट यहाँ पे, बट ये तिब्बतन प्लेट्यू जो है यहाँ पे क्रस्ट की मोटाई कुछ ज़्यादा थी, इस वजह से यहाँ पे वोल्केनिक eruption तो नहीं हो पाया, पर हाँ यहाँ पर माउंटेन बिल्डिंग हो गई क्योंकि फोल्डिंग हो गई नीचे से दबाव आने की वजह से। फोल्डिंग का मतलब यूँ मुड़ गई ज़मीन और ये पहाड़ बन गए। ओके, तो यहाँ पर it is also known as the volcanic zone of the convergent, convergent ही है ये भी, क्योंकि यूरेशियन प्लेट से अमेरिकन, यूरेशियन प्लेट से इंडियन प्लेट टकरा रही है। इधर आप देखोगे यूरेशियन प्लेट में ही यूरोप वाले रीजन की बात करो और नीचे अगर देखोगे तो आप अफ्रीका वाला रीजन है वो टकरा रहा है, जिसकी वजह से आल्प्स वाला रीजन डेवलप हो रहा है। तो ये क्या है, कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री का ही एग्जाम्पल है, जिसके एग्जाम्पल आप देखोगे Alpine mountains, Mediterranean Sea, fault zone Eastern Africa है। ईस्टर्न अफ्रीका में जो रिफ्ट वैली है, ठीक है, जिसके बारे में अपन अफ्रीका के मैप में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और बाकी डिटेल में मैं और फर्दर क्लियर कर दूंगा, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आती हैं ये चीज़ें, वो चीज़ अपन देख लेंगे। लेक तंगनिका, लेक्स के बारे में अपन ने देख लिया वर्ल्ड की, तो उसमें लेक तंगनिका, विक्टोरिया और लेक न्यासा जिस और क्या बोला लेक मालवी, ये जो थी ये सारी की सारी एक लाइन में ही तो थी इस तरीके से स्ट्रेट, तो वो क्या थी वहाँ पर अफ्रीकन बेल्ट, अफ्रीकन जो रिफ्ट वैली है वो है वो। जैसा कि अपन ने देखा कन्वर्जेंट प्लेट की बात हो रही है, तो कन्वर्जेंट प्लेट में कॉलिजन होगा। कॉलिजन प्लेट में आप देख लो यूरेशियन, अफ्रीकन और इंडियन प्लेट, जो मैंने ऑलरेडी बता दी। इसके एग्जाम्पल क्या है, कौन कौन से माउंटेन Volcanoes मिलते हैं यहाँ पे, स्ट्रॉम्बली, विसुवियस, एटना, जिनके बारे में अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस क्लासिफिकेशन के अंडर में। और हिमालयन रीजन जो है वो भी एक तरीके से इसी बेल्ट के अंदर आता है, जो जहाँ इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से कोलाइड कर रही है, बट कॉम्पैक्ट और थिक क्रस्ट होने की वजह से यहाँ पे वॉल्केनिक एक्टिविटी अपने को ऑब्जर्व नहीं होती, क्योंकि वो मोटा है तिब्बत का क्रस्ट, तिब्बत वाले रीजन में। फिर मिड अटलांटिक बेल्ट, ये अपन ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, जिसके अंदर डाइवर्जेंट एक्टिविटीज़ होती है और इसमें रिजेज बनती है। रिजेज कैसे कि मान लो ये वाला बेल्ट है, ये प्लेट्स हैं, ये दोनों दूर जा रही हैं, तो क्या होगा यहाँ पे, ये दूर जाएंगी तो यहाँ से नया लावा निकलेगा, यहाँ सेटल डाउन हो जाएगा। फिर जैसे टाइम बीतेगा ये और दूर जाएंगी तो ये वाली तो इधर शिफ्ट हो जाएंगी, पर नया लावा आएगा वो यहाँ सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से यूँ रिजेज बन जाती हैं, माउंटेन सीरीज। तो ये रिजेज यहाँ पे मिड अटलांटिक ओशन में जाए, जिसमें स्प्लिटिंग जोन हो रही है। स्प्लिटिंग का मतलब डाइवर्जेंट जोन हो जाती है। यहाँ पर जो एक्टिविटी होती है वो फिशर इरप्शन होता है, दैट मीन्स वायलेंट नहीं होता, साइलेंट होता है, ज़्यादा कुछ डिस्ट्रॉय नहीं करता, क्योंकि वो रेगुलर कंटिन्यूसली हो रहा है। डाइवर्जेंट वाले रीजन में हमेशा इरप्शन जो होगा फिशर होगा, जबकि कन्वर्जेंट में मैक्सिमम क्या होता है, वायलेंट, ठीक है, सेंट्रल इरप्शन होता है। और ये प्लेट्स कौन सी होगी, डाइवर्जेंट प्लेट है, इसलिए इनको कंस्ट्रक्टिव प्लेट बोलते हैं, क्योंकि नया मैग्मा निकलता है और नया क्रस्ट डेवलप होता है। जिसमें आप देख पा रहे हो कि अमेरिकन प्लेट्स हैं वो तो वेस्टवर्ड मूव करती है और अफ्रीकन प्लेट कहाँ पे ईस्टवर्ड मूव करती है। और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, आइसलैंड में लाकी नाम की एक जगह है जहाँ पे वॉल्केनिक eruption हुआ था 1783 में, वो एक तरीके से ऑब्जर्वेबल है। जैसे मैं आपको बता दूं, आइसलैंड जो है वो देखो यहाँ पर है, ये वाला रीजन, इस वाले रीजन में ये eruption की बात कर रहे हैं लाकी, ठीक है। तो ये किसकी वजह से है, मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट की बात कर रहे हैं, मिड अटलांटिक बेल्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इंट्रा प्लेट। इंट्रा प्लेट मतलब दो प्लेट्स के मार्जिन, मार्जिन का मतलब एजेस पे या फिर किनारों की ना होने के बजाय प्लेट के अंदर ही, ये inner part of the plate पे ही लोकेटेड। मान लो ये प्लेट है पैसिफिक ओशन की, तो इसी के बीच में कहीं पे आपका वॉल्केनिक eruption होता है। इसका जो सॉरी, इसका जो मैकेनिज्म होता है इस टाइप के इरप्शन का, वो होता है हॉट प्लूम। हॉट प्लूम क्या होती है, इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये मान लो अर्थ का क्रॉस सेक्शनल एरिया आपने देखा, ये हो गया कोर, ये हो गया मेंटल, और ये हो गया, सॉरी सॉरी इसको मैं मिटा देता हूँ एक सेकेंड, ये हो गया क्रस्ट। अब होता क्या है, कोर के अंदर टेम्परेचर क्या है, लगभग लगभग सिक्स थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है। अब ज़्यादा टेम्परेचर हो तो यहाँ पे मटेरियल क्या होगा, मैक्सिमम लिक्विड या सेमी मोल्टन फॉर्म में रहेगा। तो यहाँ का जो टेम्परेचर है वो मेंटल से होता हुआ ट्रांसफ़र हो जाता है प्लूम्स की फॉर्म में, कहाँ पे, एस्थेनोस्फीयर बोलते हैं इसको पार्ट को, किसको, जहाँ क्रस्ट और मेंटल ये दोनों जहाँ पे एक दूसरे से मिलते हैं, तो इसके आसपास वाला रीजन किसमें होता है, सेमी लिक्विड फॉर्म, मतलब अर्ध द्रव अवस्था में। तो उस कंडीशन में क्या होता है, यहाँ पर ये जो यहाँ का कोर का टेम्परेचर है इसकी इफेक्ट यहाँ पे आती है प्लूम्स के फॉर्म में, इस तरीके से उठती है और इनको हॉट प्लूम बोलते हैं क्योंकि टेम्परेचर इनका ज़्यादा होता है, और इस वजह से ये वॉल्केनिक eruption प्लेट्स के बीच में भी होता रहता है। कहने का मतलब प्लेट टेक्टोनिक जो मैंने कंडीशन बताई जिसमें प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही हैं या लैंडमास एक दूसरे से दूर जा रहा है या एक दूसरे से टकरा रहा है, वो ना होने की बजाय इसका मैकेनिज्म क्या है, हॉट प्लूम, जिसमें जो अर्थ का कोर है वहाँ से एनर्जी मिल रही है इसको। और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, हवाई टू कामचटका वाला रीजन। हवाई क्या है, जो आप पैसिफिक ओशन वाले देखोगे तो उसमें हवाई है, और कामचटका वाला रीजन कहाँ पे गया, तो सखालिन आप देखोगे, सखालिन कौन सा रीजन है, ये आप आ, क्या बोलते हैं इसको, पैसिफिक ओशन। पैसिफिक ओशन में जो रशिया वाला रीजन है उसमें एक छोटी सी यूँ बेल्ट निकली हुई है, तो उसके नीचे कामचटका है यहाँ पे, ठीक है। तो ये और हवाई जो है वो इस तरफ है, यहाँ पे लोकेटेड है पैसिफिक ओशन के अंदर। अगर पैसिफिक ओशन का मैं पूरा मैप बनाऊँ इस तरीके से, इधर नॉर्थ अमेरिका, इधर साउथ अमेरिका, इधर एशिया, इधर ऑस्ट्रेलिया, तो आप समझ रहे होंगे ये सखालिन वाला रीजन रशिया का ईस्टर्न मोस्ट, और वहीं पे कामचटका है। और ये जो हवाई आइलैंड्स हैं ये कहाँ पे पड़ते हैं, पैसिफिक, नॉर्दर्न पैसिफिक के सेंटर में। तो ये इसके एग्जाम्पल हो गए। और ये सामने आपके मेजर Volcanoes हैं, ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो, इसको याद ही रख लेना इसको कि कौन कौन से रीजन में। देखो ऑजस डेल सैलेडो अर्जेंटीना चिली के अंदर है, कोटोपैक्सी इक्वेडोर, ये सब वर्ल्ड का हाईएस्ट वो है, क्या बोलते हैं, वॉल्केनिक स्ट्रक्चर। किलिमन किलिमंजारो इक्वेडोर के अंदर आ गया। वन सेकेंड वन सेकेंड, नहीं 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 किलिमंजारो नहीं है ये, चिम्बोराजो, चिम्बोराजो ये भी इक्वेडोर के अंदर ही है। पोपोकैटापिटल, पोपोकैटापिटल ये मैक्सिको के अंदर चला गया। मोनालोआ ये हवाई आइलैंड वाला जो मेन मेन जो है वोल्केनो वो हो गया। माउंट कैमरून ये कैमरून अफ्रीका के अंदर है। माउंट एरेबस, एरेबस, एरेबस कहाँ गया, रॉस अंटार्कटिका, जहाँ से ये जो ए, कौन सी पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, ठीक है, वो जो स्टार्ट होती है इरेबस से ही तो शुरू होती है। माउंट एटना सिसिली इटली के अंदर है। माउंट पीले ये है क्या पे मॉर्टिनिक आइलैंड कैरेबियन सी के अंदर लोकेटेड है। हेकला आइसलैंड के अंदर लोकेटेड है। ये कि mid Atlantic ocean Atlantic ridge वाले रीजन में लाकी का अपन ने ऑलरेडी अभी देखा ही था। Vesuvius gulf of Naples Italy के अंदर ही है। स्ट्रोम्बली भी वहीं पे इटली के अंदर ही है, लापारी आइलैंड के ऊपर। ऐसे क्राकताओ, क्राकताओ जो है इंडोनेशिया के अंदर रिसेंट इसमें इरप्शन हुआ था। कटमाई, कटमाई देखोगे तो अलास्का में है। मेट माउंट रेनियर और माउंट शास्ता ये दोनों यूएस में है। फ्यूजियामा इसमें भी इरप्शन होते रहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, जापान में है। Mount Taal, mount Pinatubo, mount Mayon ये सारे के सारे फिलीपींस में आ गए। ऐसे ही ये देखोगे दिम देमबंद, देमबंद और को सुल्तान ये दोनों के दोनों ईरान में चले गए। ऐसे ही माउंट पोपा ये म्यांमार में चला गया। ऐसे ही आप देखोगे एल्ब्रस ये चला गया जॉर्जिया में, माउंट एल्ब्रस, ठीक है। ये बताता हूँ मैं आपको, ये यूरोप की हाईएस्ट पीक है ये माउंट एल्ब्रस, इंपॉर्टेंट है। किलिमंजारो तंजानिया ये कहाँ पे चला गया, अफ्रीका में। और माउंट कीनिया, कीनिया के अंदर, जैसे कि नाम से क्लियर हो रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप स्क्रीनशॉट ले लो इसकी। फिर देखिए इसके इफेक्ट, Volcanoes की अगर इफेक्ट की बात करें तो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों इफेक्ट होते हैं। और Volcanoes क्या होते हैं, एक तो वेदर, वेदर को चेंज कर सकते हैं, क्योंकि वॉल्केनो अगर इरप्ट हुआ तो वाटर वेपर बहुत सारी निकलती है, तो वाटर वेपर निकलने की वजह से रेनफॉल हो सकता है, थंडरस्टॉर्म भी हो सकता है और लाइटनिंग भी हो सकती है। साथ में Volcanoes अगर ज़्यादा लंबे टाइम तक अगर इरप्ट होते हैं तो क्लाइमेट चेंज के अंदर भी उनका रोल होता है, क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और बहुत सारी गैसेस बाहर निकलती हैं, तो उसकी वजह से क्या हो जाता है, आपके क्लाइमेट चेंज के ऊपर, क्लाइमेट भी आप इम्पैक्ट देख सकते हो, क्लाइमेट चेंज भी हो सकता है, ठीक है। साथ में जो डस्ट और एशेज निकलती हैं वो क्या होती है, आसमान में बहुत, स्काई में बहुत दिनों तक सस्पेंडेड रहती है, तो उसकी वजह से आसपास का जो क्लाइमेट है वहाँ वो क्या, आसपास का मौसम जो है वो ठंडा हो जाता है, क्योंकि सनरेज सीधा अर्थ पे स्ट्राइक नहीं कर पाती। तो क्लाइमेट और वेदर दोनों के ऊपर इम्पैक्ट इसका आता है वॉल्केनिक eruption का। और वो डिपेंड किस पे करता है, क्या तो वॉल्यूम रहा है कि जो भी मटेरियल वॉल्केनिक एक्टिविटी की वजह से बाहर निकला है, दूसरी ये वजह हो सकती है कि कितने टाइम तक रहा है, ठीक है, दोनों का इफेक्ट आता है। इसी तरीके से अगर लावा फास्ट मूविंग है, बहुत ही ज़्यादा फ्लूइड है, तो उसकी वजह से लोगों की डेथ हो सकती है, क्योंकि वहाँ से भागना बहुत मुश्किल हो जाए, क्योंकि लावा की अगर स्पीड ज़्यादा है तो ज़्यादा लोग नहीं भाग पाएंगे, ठीक है। और अगर ये लावा एक साथ आता है तो पूरे खेतों को भी डैमेज कर देता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है, तो उस वजह से क्या हो जाएगा, पूरे जो खेत हैं उनको डिस्ट्रॉय कर देगा, जितने भी लाइव स्टॉक हो उसको भी ख़त्म कर देगा। तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, आपके फेमिन पड़ेगा, फायर भी लग सकती है, आग भी लगती है, और अर्थक्वेक तो इसके साथ में इसका कॉन्सिक्वेंट डेफिनेटली रहेगा। और नेक्स्ट लेक्चर में अर्थक्वेक के बारे में मैं डिस्कस करूंगा।
तो अर्थक्वेक और वोल्केनो जो है कहीं ना कहीं एक दूसरे से कोरिलेट करते हैं, क्योंकि अर्थक्वेक भी इंटीरियर, अर्थ के इंटीरियर में जो एक्टिविटीज़ होती है उनकी वजह से ही आता है, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है कि वोल्केनो के अपन अर्थक्वेक को कोरिलेट कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, जिसमें हाउसेज डिस्ट्रॉय, रोड और ये वही है, हेल्थ और वेल्थ दोनों को लॉस होता है इसमें। ऐसे ही लावा जो होता है वो प्लांट और एनिमल्स को भी किल कर देता है। जैसे कि सेंट हेलेना नाम से एक वोल्केनो है, 1980 के अंदर लगभग लगभग कितने एनिमल्स को डैमेज कर दिया आप देख सकते हो। Hares, bobcat, deer, animal, black bears, ठीक है, माउंटेन लाइन्स, इनको सबको एकदम ख़त्म कर दिया था पूरे के पूरे जो भी थे। और Positive impact, जैसे थोड़ा स्ट्रेंज है बट Positive impact अपन देखें तो जो इंटरनल एक्टिविटी होती है उससे अपन जियोथर्मल एनर्जी का यूज़ करके अपन इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं, क्योंकि अंदर टेम्परेचर ज़्यादा है तो उस टेम्परेचर से अपन पानी को उसमें डाल के और उसका स्टीम में कन्वर्ट करके अपन उस चीज़ को बना सकते हैं क्या, नॉर्मल, ठीक है, मतलब स्टीम के अंदर कन्वर्ट करके टरबाइन चला सकते हैं ना, उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन अपन इंश्योर कर सकते हैं। और ये साथ में क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है, क्योंकि ये लगातार चलता रहता है, इंटीरियर के, अर्थ के इंटीरियर में कंटिन्यूस एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, तो ये कभी कभी ख़त्म होने वाला स्कोप अभी तो है नहीं, इसलिए इसको रिन्यूएबल एनर्जी में भी कंसिडर किया जाता है। वॉल्केनो जो हैं वो अपने साथ में जो भी लावा बाहर निकालते हैं वो बाद में क्या फर्टिलाइज़र की तरह काम करते हैं। जैसे कि डेक्कन प्लेट्यू ऑफ इंडिया की बात करूँ मैं, वहाँ पर क्या है, बेसाल्टिक लावा निकला। अब बेसाल्टिक अगर लावा बाहर निकलता है तो वो क्या होता है, उसके अंदर जब वो डिस मतलब बेसाल्टिक लावा ब्लैक होता है, ब्लैक हो होने की वजह से जब ये चट्टानों में कन्वर्ट हो जाता है ठंडा होने के बाद में, फिर धीरे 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 वही चट्टान क्या होती है, वही रॉक्स क्या होती हैं, सॉइल में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। और सॉइल में जब कन्वर्ट होती है तो फिर वो एकदम शानदार क्वालिटी की रेग्यूर सॉइल बनती है, जो कि वाटर रिटेनिटी बहुत ज़्यादा मिलती है उसकी, और वाटर रिटेनिटी ज़्यादा है तो यहाँ पर कॉटन, ग्राउंड वाट, ग्राउंड नट्स, इनकी आपकी प्रोडक्शन अच्छी होती है। जैसे कि राजकोट वाले रीजन में मूंगफली अच्छी होती है और महाराष्ट्र वाले रीजन में, गुजरात वाले रीजन के अंदर कॉटन अच्छी होने की वजह से वहाँ पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री अच्छे से डेवलप हो पाई है, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा का पूरा ये Positive impact भी अपन Volcanoes का देख सकते हैं। तो अब तक अपन ने दो वीडियोस में Volcanoes के टाइप, डिस्ट्रीब्यूशन, डेफिनेशन, इम्पैक्ट, ये तीनों चीज़ें अच्छे से डिस्कस की है, जो कि अपने RAS, RPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा अच्छे से कवर होता है। ये इक्वली इंपॉर्टेंट है फॉर ऑल एग्जाम्स, ठीक है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बस सिलेबस अपने को एक फॉर्मेट तो लेना ही पड़ता है, वो मैंने पिक किया है, ठीक है। तो thank you so much for watching this video. अगर अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलो। Thank you.